तो नमस्कार प्यारे छात्रों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो पर। यहाँ पर देखिए आपका खंड बा के अंतर्गत कक्षा आपका सात का विषय आपका विज्ञान का हिंदी माध्यम का प्रोजेक्ट कार्य का पूरा आपका यहाँ पे वर्कशीट का सोल्यूशन लेकर आ चुका हूँ।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और छात्रों यहाँ पर आपके पूरे के पूरे आपके 40 में से 40 मार्क मिलेंगे यदि आपने एक एक क्वेश्चन यहाँ से किया और पूरा वीडियो अंत तक आपने देख लिया तो आपके बल्ले बल्ले हो जाएगी। देखिए यहाँ पे आपको क्या है, आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे विद्यार्थी का नाम भरना है और इसके बाद आपको यहाँ पे पिताजी का नाम और यहाँ पे आपको साला का नाम और यहाँ पे कक्षा आपको डालना है कक्षा सात। देखिए आपको ऐसा ही वर्कशीट आपको विद्यालय पर मिलेगा तो आपको उसमें आपके टोटल दो प्रश्न होंगे और दो प्रश्न आपको यहाँ पे चालीस नंबर आपको दिए जाएंगे, तो पूरे नंबर आपको मिलेंगे। आपको यहाँ पे क्रमशः आपको यहाँ पे आंसर करना है। देखिए यदि आपको वीडियो साफ ना दिखे तो आप यहाँ पर वीडियो का क्वालिटी आप यहाँ पे सेटिंग में जाकर बना सकते हैं, थोड़ा सा आप बढ़ा लीजिएगा। यदि आपने 720 क्वालिटी का कर लिया तो बहुत ही आपका, आपका यहाँ पे साफ आपका वीडियो दिखेगा। देखिए यहाँ पे खंड बा का देखिए आपको यहाँ से वर्कशीट करना आपको प्रारंभ करना है। पहला क्वेश्चन आपका लिखा गया है, प्रश्न को पढ़कर निर्देश के अनुसार आपको उत्तर लिखना है। तो अपने माता पिता अभिभावक की सहायता से जल के बारे में जानकारी एकत्र करना और आपको विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है आपको ये लिखना है। देखिए तो आपको यहाँ पे बीस नंबर क्वेश्चन है तो आपको यहाँ पे आंसर लिखना है भाई साहब विश्व जल दिवस यहाँ पे बाईस मार्च को मनाया जाता है, आपको आंसर करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए जल चक्र के सम्मिलित प्रक्रमों को आपको चित्र के द्वारा आपको प्रदर्शित करना है। तो आपको सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पे पेड़ पौधे बनाना है और पेड़ पौधे बनाने के बाद आपको यहाँ पे बादल बनाना है और बादल के बाद यहाँ पे वर्षा हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे अपरदन और इसके साथ आपका भौम जल और इसके साथ बाष्पोत्सर्जन और यहाँ पे आपको बादल का चित्र बनाना है और साथ में आपको यहाँ पे बाष्प, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऐसे चित्र बना देंगे, आपको स्क्रीन पर यहाँ पे दिख रहा होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपका इसी क्वेश्चन आता है तीसरा, तो तीसरा क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, क्या हम भूमि के नीचे से निरंतर जल निकाल सकते हैं और ऐसा करने पर भौम जल का स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए बिल्कुल बहुत सिंपल आंसर है, हाँ हम भूमि के नीचे से निरंतर जल निकाल सकते हैं और ऐसा करने में भौम जल का स्तर कम होने लग जाएगा। यदि हम नीचे से क्या करेंगे, जल निकालेंगे तो उसका आपका यहाँ पे स्तर सीधी सी बात आपका यहाँ पे कम हो जाएगा। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा, भौम जल स्तर की पुनः पूर्ति किस प्रकार की जा सकती है? तो आपको आंसर लिखना है भाई साहब कि भूमि के नीचे से निकाले गए भौम जल की पुनः पूर्ति प्रायः बाष्प क्या लिखा है, वर्षा जल के अवसरण यानी रिसाव द्वारा हो जाती है, ठीक है। आपको आंसर करना है, आपको सिंपल सा आंसर लिखना है और जैसा आपको मैं बता रहा हूं आपको ऐसे ही आंसर कर देना है। और इसके बाद आपका पांचवा क्वेश्चन आता है, इसमें देखिए क्या क्वेश्चन आपका दिया गया है आपका, इसमें जल की बचत को दर्शाने हेतु आपको एक ड्राइंग आपको तैयार करना है। तो सिंपल सा है, जल ही जीवन है, आपको लिखिए। और यहाँ पे जल संरक्षण है मेरा सपना ताकि खुशहाल बने रहे भारत अपना। और यहाँ पे एक आप नल का चित्र बनाइए, आप यहाँ पे पृथ्वी का चित्र बना दीजिए और इसके साथ ही यहाँ पे देखिए हाथ का चित्र बना है, ये आपका वर्षा का क्या है आपको रोक रहा है, ठीक है। चलिए आप ऐसा चित्र बना देंगे पांचवे आपके क्वेश्चन में बिल्कुल आपको यहाँ पे वर्कशीट ऐसा ही मिलेगा और आपको आंसर ऐसा ही आपको लिखना है। और इसके बाद आपका यहाँ पर आता है आपका क्वेश्चन नंबर छह। तो क्वेश्चन नंबर छह में आपको क्वेश्चन पूछा गया है, अपने दादा दादी से पूछकर लिखिए वे अपने समय में किन किन जल स्रोतों का पानी पीते थे और क्या आज उन समस्त स्रोतों का पा, का पानी पीने योग्य है है या नहीं आपको बताना है, अपने शब्दों में लिखिए। तो हमारे दादा दादी के समय में कुआँ, नहर, नदी और इस साथ देखिए आपका क्या है, आपका आपका यहाँ पे झरने, इन जल स्रोतों का पानी पीते थे और आज उन समस्त जल स्रोतों का पानी पीने योग्य नहीं है, ठीक है। सिंपल सा आपको आंसर करना है और इसके बाद आपका आता है देखिए बीस नंबर का कंप्लीट हुआ। अब यहाँ पे आता है क्वेश्चन नंबर आपका दो। तो क्वेश्चन नंबर आपका दो यहाँ पे आपका बीस नंबर का ये भी है। तो यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है आपको, पूरा क्वेश्चन आपको ऐसे लिखा गया, आपको वर्कशीट खोल लीजिए उसे देखिए। और यहाँ पे देखिए पहले वाले में आपको जनवरी में आपको पूछा गया भाई साहब कि आपके घर पर आए प्रतिमाह बिजली बिल अपने माता पिता अभिभावक की सहायता से आपको निम्न तालिका को पूरा करना है। तो जनवरी में कितना आया था, तो आपके घर में कितना आया था, तो आप यहाँ पे लिख दीजिए छत्तीस यूनिट और आपका कितने रुपए हुआ, आपको यहाँ पे इक्यासी रुपए, ठीक है। और इसके बाद फरवरी में आपका चौंतीस यूनिट, आपका पैसे हुए पचासी रुपए, और यहाँ पे मार्च में आया छियालीस यूनिट और पैसे हुए आपका अठासी रुपए, और अप्रैल में आपका सत्तावन आपका यूनिट और आपके पैसे हुए आपके छियानवे रुपए, और मई में छियासी यूनिट और पैसे हुए आपको कितना हुआ, आपका यहाँ पे दो सौ आपका यहाँ पे आपको लिख देना। देखिए आपको सिंपल कोई दिक्कत नहीं, आपको यहाँ पे लिख दीजिए भाई साहब आपका यहाँ पे आंसर थोड़ा सा आपका एक तो मान लेते हैं आपका एक सौ उनतीस रुपए, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे इसके आगे का, तो इसके आगे का आपको दिखाते हैं यहाँ पे आंसर माह है आपका जून का, तो जून का आपको सत्तर यूनिट आपका यूज हुआ आपका पचानवे रुपए, और यहाँ पे जुलाई में आपका पचासी यूनिट निन्यानवे रुपए, और अगस्त में छब्बीस आपका यूनिट आपका सतानवे रुपए, और सितंबर में चालीस यूनिट बानवे रुपए, अक्टूबर में पचपन भरना है और आपका निन्यानवे रुपए, नवंबर में आपका पचास यूनिट आपका चालीस रुपए, और दिसंबर में उनचास यूनिट पचास रुपए आपको यहाँ पे भर देना है। और इसके बाद आपका क्वेश्चन आता है देखिए इसके आगे के, तो चलिए आपको यहाँ पे दिखाते हैं आपका अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे भाई साहब आपका देखिए कौन सा क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है, क्वेश्चन नंबर आपका दूसरा। तो दूसरा क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है, देखिए यहाँ पे लिखा गया है आपके व परिवार द्वारा एक वर्ष में कुल कितनी यूनिट बिजली का आपका आपका व्यय हुआ, तो पूरा आप जोड़ देंगे, पूरा आप जैसे जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा 500 आपका यूनिट यहाँ पे आंसर। हमारे परिवार द्वारा एक वर्ष में 500 यूनिट आपका यहाँ पे बिजली आपका खर्च हुआ। और किन की माह में आपके घर में बिजली का बिल राशि कम आई और और राशि कम आने के कारण क्या हो सकता है, तो जनवरी फरवरी अगस्त माह में हमारे घर में बिजली की आपका राशि कम आई और ठंड के मौसम में होने से बिजली का उपयोग कम होता है। और इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे चौथा क्वेश्चन, तो चौथा क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया, देखिए क्या क्वेश्चन दिया गया है, चौथा क्वेश्चन आपको यहाँ पे हो जाएगा आपका, देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा, आपके घर में उपकरणों का संचालित करने के लिए क्या आप ऊर्जा का स्रोत का उपयोग करते हैं? तो हमारे घर में विद्युत उपकरणों का संचालन करने के लिए हम सौर ऊर्जा और बायोगैस का यहाँ पे उपयोग करते हैं। आपको आंसर करना है। और इसके बाद आपको छठे नंबर में क्वेश्चन आपको देखना, आपको आंसर यहाँ पे आपको लिख देना है, सिंपल सा आंसर है आपको यहाँ पे।
विद्युत ऊर्जा खपत को कम करने के लिए उपायों की सूची। तो पहला आपको यहाँ पे एलईडी बल्ब और सीएफएल बल्ब का उपयोग करें। देखो आपको लाल वाला बल्ब यहाँ पे आपको यूज़ नहीं करना है, सौ वाट वाला। और यहाँ पे देखिए अनावश्यक विद्युत उपकरणों का चालू न रखें और यदि आपका देखिए काम हो जाए तो आप उसे बंद कर दीजिए और आवश्यकता अनुसार विद्युत उपकरणों का यहाँ पे उपयोग करना चाहिए। उपरोक्त उपाय से हम विद्युत ऊर्जा की खपत को कम कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पूरे आपके क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं आपके बीस नंबर के और आपके यहाँ पे टोटल क्वेश्चन का आंसर को यहाँ पे आपको बता दिए गए। तो टोटल आपके यहाँ पे चालीस नंबर पूरे नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएँगे, आपको टेंशन नहीं लेना है। और जो भी छात्र यहाँ पर पहली बार यहाँ पर चैनल पर आपका विज़िट कर रहा है तो वीडियो को दिल से लाइक करिए। और यहाँ पर एक चीज और यहाँ पे आपको बता दें कि यदि आप चाहते हैं कि भाई साहब हम यहाँ पे आपके आने वाले पेपर का खंड आ का भी आंसर चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर देना। अगले वीडियो पर आपको पेपर से पहले आपको खंड एक आपको रियल पेपर भी आपको मिल जाएगा। 16 अप्रैल से जो आपका स्टार्ट होने वाला है और अगले पेपर में आपको यहाँ पे हम आपका इसी आपका अगले वीडियो पर यहाँ पे कक्षा सातवीं आपको गणित आपका अंग्रेजी का पूरा आंसर देने वाले। जय हिंद, जय भारत।